BJP के वरिष्ठ नेता सुशील मोदी का निधन हो गया है। वह कैंसर से पीड़ित थे। दिल्ली के एम्स अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। कल रात उनका निधन हुआ है। उनके पार्थिव शरीर को विशेष विमान से दिल्ली से पटना लाया जा रहा है। इस वक्त हम उनके पटना आवास पर मौजूद हैं। राजेंद्र नगर में यह आवास है उनका। उनके पार्थिव शरीर को यहीं लाया जाएगा, यहीं पर रखा जाएगा अंतिम दर्शन के लिए, जहां पर उनके समर्थक, परिवार के लोग, तमाम प्रमुख नेता आकर श्रद्धांजलि देंगे। ये सुशील मोदी का ही आवास है। बिहार BJP के कद्दावर नेता थे। एक ज़माने में बिहार BJP का मतलब ही सुशील मोदी हुआ करता था। देखिए यहाँ पे जितने भी BJP के नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, सब मायूस हैं। हम उनसे बात करने की भी कोशिश करेंगे। सुशील मोदी का निधन हो गया है, कितनी बड़ी क्षति है और कैसे याद करते हैं उनको?
क्योंकि हम लोग जब भाजपा ज्वाइन किए थे तो हम लोगों ने सुशील जी जब उस समय पंचानवे में दोबारा जब विधायक बने थे और विरोधी दल के नेता बने थे, उस समय हम लोगों ने पार्टी ज्वाइन किया था। इन्हीं को देख करके, इनके जुझारूपन को देख करके उस समय पटना मध्य हुआ करता था और हम लोगों ने जंगल राज के खिलाफ उनकी लड़ाई को देखी है। और उस समय जो नरसंहार का दौर चला था, सुशील मोदी एकमात्र ऐसे नेता हुआ करते थे कर्पूरी ठाकुर जी के बाद, जो कोई भी नरसंहार हो चाहे किसी जाति का हो, सबसे पहले पहुंचने वाले और पीड़ितों के आंसू पोंछने वाले में सुशील मोदी का नाम आता था।
छात्र जीवन से ही राजनीति में एंट्री लिए थे वो। जो जेपी आंदोलन था उसमें भी उनकी अहम भूमिका थी। आज पार्थिव शरीर यहाँ लाया जा रहा है तो क्या कार्यक्रम रहने वाला है?
नहीं, अभी तो कार्यक्रम है साढ़े बारह में पटना एयरपोर्ट पे स्पेशल चार्टर्ड प्लेन से आ रहा है उनका पार्थिव शरीर। उसके बाद उनके घर पे आवास पे आएगा राजेंद्र नगर में। यहाँ के बाद संघ कार्यालय विजय निकेतन जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ से भारतीय जनता पार्टी प्रदेश मुख्यालय में उनकी पार्थिव शरीर को रखी जाएगी, जहाँ बिहार के सैकड़ों हजारों कार्यकर्ता उनको श्रद्धांजलि देने के लिए आतुर हैं और अपने नेता का दर्शन करने के लिए आतुर हैं।
बिहार BJP के सीनियर लीडर और पूर्व विधायक चितरंजन जी भी हैं। चितरंजन जी, किस तरह आप सुशील मोदी को याद कर रहे हैं, कैसे श्रद्धांजलि दे रहे हैं?
हम अभी कुछ बोलने की स्थिति में नहीं हैं और कुछ कह नहीं सकते हैं। हम तो यही जानते हैं कि पिता तुल थे और बेटा की तरह मानते थे। अब जब किसी पिता का बेटा पर से हाथ उठ जाता है तो बेटा ही उस दर्द को समझ सकता है।
और भी BJP के तमाम नेता कार्यकर्ता यहाँ पर हैं। एक जमाने में बिहार BJP का मतलब ही सुशील मोदी हुआ करता था। बिहार BJP के संकट मोचक थे, भीष्म पितामह कहा जाता था बिहार BJP का। कितनी बड़ी क्षति है सर, क्या इसकी भरपाई हो पाएगी?
नहीं हो पाएगी, दिनों में नहीं हो पाएगी। हम लोग के गार्जियन थे, एक एक कार्यकर्ता के गार्जियन थे, बहुत बड़े इंसान थे। नेते से नेता तो थे ही, लेकिन इंसान भी बहुत बड़े इंसान थे।
राजकीय सम्मान के साथ आज पटना में अंतिम संस्कार होना है।
कि बिहार में सबसे बड़ी बात है, इनको जाना एक बहुत बड़ा खो जाना ये कार्यकर्ता के लिए बहुत बड़ा दुखी घटना है। आज आज जो हम लोग एक दुख के बिहार के लिए बहुत बड़ा क्षति है।
कई युवा नेताओं को उन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया जो आज मंत्री हैं।
अनगिनत कहा नहीं जा सकता है, अनगिनत है जो मंत्री बनाने का काम किए हैं।
तो देखिए, हम सुशील मोदी के आवास पर हैं। उनका पार्थिव शरीर इसी आवास पे लाया जाएगा और अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा। तमाम बड़े नेता कार्यकर्ता यहाँ पहुंचेंगे और नेताओं का आना भी जो है वो शुरू हो गया है। बता दें, तीन बार विधायक रहे हैं, विधानसभा में नेता विपक्ष रहे, तीन बार डिप्टी सीएम रहे, लोकसभा सांसद बने, राज्यसभा सांसद बने। कुछ महीने पहले ही उनका राज्यसभा का कार्यकाल खत्म हुआ है। जीएसटी काउंसिल के प्रमुख रहे। लालू यादव के चारा घोटाला का जो मामला था उसको उजागर करने में उनकी बड़ी भूमिका थी। तो एक बड़े नेता थे, BJP ने अपने एक बड़े चेहरे को खो दिया है। और देखिए तैयारियां यहाँ पे चल रही हैं। उनका पार्थिव शरीर जो है इसी आवास पे जो है वो लाया जाएगा। कैमरा पर्सन पंकज के साथ शशांक कुमार, ABP NEWS पटना।